स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो श्रृंखला में। मेरा नाम है HP SOLANKI.
आज का विषय है Bitcoin City सुर्खियों में क्यों। मध्य अमेरिका के अल सल्वाडोर में बनेगा दुनिया का पहला Bitcoin शहर। बताते चलें कि Bitcoin एक विकेंद्रीकृत डिजिटल मुद्रा है, अर्थात ये सरकार या किसी केंद्रीय इकाई द्वारा विनियमित और नियंत्रित नहीं है। इसलिए कोई भी व्यक्ति बिना थर्ड पार्टी के इसे प्रत्यक्ष खरीद सकता है और बेच भी सकता है। उल्लेखनीय है कि अल सल्वाडोर Bitcoin को कानूनी निविदा के रूप में मान्यता देने वाला एकमात्र देश है। ज्ञातव्य हो कि Bitcoin के निर्माता सतोशी नाकामोतो हैं। Bitcoin एक वर्चुअल या आभासी करेंसी है, मतलब ये कागजी या धातु मुद्रा नहीं है। Bitcoin शहर की स्थापना कोचगुआ ज्वालामुखी के निकट फ्रांसिस्को की खाड़ी में की जाएगी। यह इको फ्रेंडली शहर होगा, अर्थात इसकी ऊर्जा जरूरतें ज्वालामुखी द्वारा जियोथर्मल पावर उपलब्ध कराकर की जाएंगी। इस शहर में नेट जीरो का भी लक्ष्य रखा गया है। बताते चलें कि यहाँ के निवासी आयकर, संपत्ति कर, पूंजीगत लाभ या नगरपालिका कर नहीं देंगे, लेकिन वेट का अनिवार्य रूप से भुगतान करना होगा। डिजिटल एजुकेशन, टेक्नोलॉजी और स्थायी परिवहन तक की पहुंच भी उपलब्ध होगी। शहर की स्थापना के लिए एफडीआई की भी व्यवस्था की गई है। पाँच वर्ष की लॉक इन पीरियड के बाद सरकार अपने Bitcoin बेचना शुरू कर देगी और निवेशकों को अतिरिक्त लाभांश का भुगतान भी मिलेगा। Bitcoin एक क्रिप्टो करेंसी है जिसमें भुगतान और लेन देन वाले की पहचान नहीं होती। Bitcoin का अपना एक माइनिंग एक्सचेंज है। महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें ट्रांजैक्शन पर सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है, इसलिए इस मुद्रा का असली मालिक कौन है और इसका भुगतान किसे किया गया, इसका पता लगाना असंभव है। अपने ट्रांजैक्शन को केवल वही देख सकता है जिसके इसने भुगतान किया है या लिया है। एक बात ध्यान देने योग्य है कि भुगतान करने वाले की पहचान डिजिटल की के रूप में की जाएगी, इसलिए इसमें किसी के नाम या पते की आवश्यकता नहीं होती है। कुछ अतिरिक्त जानकारी। क्रिप्टो करेंसी के निर्माण की प्रक्रिया जो कि एक एल्गोरिथम प्रोसेस है, इसमें अधिक ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है। इसे सामान्य कंप्यूटर से नहीं बनाया जा सकता। मनी लॉन्ड्रिंग, टेररिस्ट फंडिंग, मानव और हथियार तस्करी में इसका दुरुपयोग भी किया जा सकता है। सरकार का नियंत्रण न होने से पीड़ित व्यक्ति कानूनी सहायता भी प्राप्त नहीं कर सकता। कुछ प्रचलित crypto currency Bitcoin, Siacoin, X Y Z coin, ByzCoin, Monero, Litecoin, Peercoin, Namecoin, Ethereum, Cardano और ई ओ एस आदि।
आपको हमारी ये वीडियो श्रृंखला कैसी लगी, आप लाइक या डिसलाइक का चुनाव कर सकते हैं। साथ ही HP SOLANKI study को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।